Hey guys welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम javascript में this keyword क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। सो बेसिकली this keyword को समझने के लिए कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको समझने होंगे, जिससे कि आपके काफ़ी सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएँगे। जिसमें से कि पहला पॉइंट है alone this always refers to the global object. Alone का यहाँ मतलब है विदाउट एनीथिंग, मतलब कि अगर आपका this keyword किसी भी ऑब्जेक्ट या फिर किसी भी फंक्शन के इनसाइड यूज़ नहीं होता है तो वो हमेशा ग्लोबल ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है। इसको मैं आपको अभी एग्जांपल से शो करता हूँ। तो अगर मैं दिस को सीधा कंसोल पे आउटपुट कराना चाहूँ तो आउटपुट क्या आता है देखते हैं। मैंने ये लिख दिया। और जैसे ही मैं इसको सेव करूँगा आपको राइट साइड में आउटपुट दिखेगा, तो इसको मैं सेव करता हूँ। तो आपको दिख रहा होगा कि राइट साइड में जो आपका आउटपुट प्रिंट हुआ है वो है एक विंडो ऑब्जेक्ट। आपका जो ब्राउज़र में ग्लोबल ऑब्जेक्ट होता है वो आपका विंडो ऑब्जेक्ट ही होता है। तो हमने यहाँ पे दिस को जैसे ही प्रिंट करना चाहा तो हमें ब्राउज़र में दिखा विंडो ऑब्जेक्ट, यानी कि एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ है। तो पहला पॉइंट आपका यही था कि alone this always refers to the global object. Now let's see next point. Next point है कि inside a object this always refers to the object itself, यानी कि अगर आप दिस को किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर यूज़ करते हैं तो जो दिस है वो आपके ऑब्जेक्ट को ही शो करने का काम करता है। इसको भी मैं आपको एक एग्जांपल से दिखाता हूँ। तो पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ यूट्यूब, जिसमें कि एक प्रॉपर्टी है चैनल, जिसमें मैं वैल्यू असाइन कर रहा हूँ द वेब, और इसमें एक फंक्शन बनाता हूँ जो कि है सब्सक्राइब टू, और जो कि आउटपुट में हमारा प्रिंट करता है दिस डॉट चैनल. और इसी के साथ मैं एक और लाइन लिखता हूँ इसमें जो कि आउटपुट में हमारी प्रिंट करती है। तो अगर मैं इस फंक्शन को कॉल करता हूँ तो आपको आउटपुट में दिखता है द वेब, यानी कि आपका जो दिस है वो इस वक्त आपके इस ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है यूट्यूब को, तभी दोनों का आउटपुट जब वो आपका सेम आया है। तो यहाँ पे आपका सेकंड पॉइंट यही है कि किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर अगर आप this keyword का इस्तेमाल करते हैं तो वो उसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है जिसके अंदर वो डिफाइन किया गया है। चलते हैं अपने थर्ड पॉइंट पे, जो कि है inside a function this refers to the global object, यानी कि फंक्शन के अंदर भी जो आपका दिस है वो हमेशा ग्लोबल ऑब्जेक्ट को ही पॉइंट करने वाला है। तो इसको भी मैं आपको एक एग्जांपल से शो करता हूँ। सबसे पहले मैं एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ जिसका कि नाम है टेस्ट, जो कि आउटपुट में प्रिंट करता है this keyword को, अगर मैं इस फ़ंक्शन को यहाँ पे कॉल करता हूँ तो देखते हैं हमें आउटपुट में क्या मिलता है। आउटपुट में हमें फिर से विंडो ऑब्जेक्ट देखने को मिला है, यानी कि एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट देखने को मिला है। तो थर्ड पॉइंट आपका यही था कि किसी भी फ़ंक्शन के अंदर जो आपका this keyword है वो ग्लोबल ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है। तो हमारा फोर्थ पॉइंट है कि inside a function in strict mode this is undefined, यानी कि किसी फ़ंक्शन के अंदर अगर आप स्ट्रिक्ट मोड में दिस का यूज़ करते हैं तो दिस की वैल्यू हमेशा अनडिफाइंड होती है, वो किसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं करती है। इसको भी मैं आपको एग्जांपल से दिखाता हूँ। हमारा यही एक फ़ंक्शन है, अगर मैं इसमें स्ट्रिक्ट मोड का इस्तेमाल करता हूँ और इसको सेव करता हूँ तो आपकी राइट साइड में आपको आउटपुट दिख रहा होगा, ये है अनडिफाइंड। यानी कि स्ट्रिक्ट मोड और नॉन स्ट्रिक्ट मोड के हिसाब से फ़ंक्शन के अंदर आपकी दिस की वैल्यू अलग अलग होती है। इससे पहले मैंने आपको जो भी एग्जांपल दिखाया है, यानी कि दिस को हमने अलोन प्रिंट किया है या हमने किसी ऑब्जेक्ट के अंदर प्रिंट किया है, उसमें आप अगर स्ट्रिक्ट मोड का इस्तेमाल करें या ना करें, आपका आउटपुट जो है वो अनचेंज्ड होने वाला है। स्ट्रिक्ट मोड का असर this keyword पे सिर्फ फ़ंक्शन के अंदर होता है, यानी कि किसी फ़ंक्शन के अंदर अगर this keyword का इस्तेमाल करते हैं हम स्ट्रिक्ट मोड में तो वो आपका अनडिफाइंड होता है। तो दोस्तों वीडियो के लिए इतना ही था। होप करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। this keyword में थोड़ी बहुत आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर इस वीडियो ने आपकी थोड़ी सी भी मदद की हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछना। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।